नमस्कार, साथियों जिस प्रकार से न्यू मून आने वाला है, तो आज मैं अपने ये वीडियो बना कर आपको न्यू मून अबंडेंस चेक कैसे बनाया जाएगा, कैसे बनाया जाता है, वो सिखाऊँ देखे, जो लोग रेकी में हैं, वो तो जानते हैं कि न्यू मून अबं उसको करने से अपनी लाइफ में, मन में, अपनी डिजायस को पूरा करनी के लिए, प्रॉस्पेरिटी, अबंडेंस, इन सब को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करनी के लिए हम एक चेक बनाते हैं, ये चेक को बहुत अलग नहीं होता, एक साधारन ही चेक होता है, लेकिन इसको बनानी का तरीका है, जो में आज अपने वीडियो में आगे आपको बताऊंगी, इस सब से इंपर्टन चीज ये है, कि अखेर हम इसको न्यो मून पे क्यों बनाते हैं, जो कि बहुत सारी अनर्जी, उस समें वाइब्रेशन बहुत जादा होती है, एनर्जी लेवल ब बना कर रखते हैं, और यूनिवर्स के पास में अपनी इच्छा भेजते हैं, अपनी विशुन को बताते ही कि आप लाइफ में क्या चाहते हैं, अगर आप प्रॉस्पेरिटी के लिए तो बनाया ही जाता है, लेकिन प्रॉस्पेरिटी के अलावा भी आप इसको बना सकते ह जैसे कि अगर आपके relationship में कोई issue है, तो आप बना सकते हैं, अगर आपके health में कोई issue है, या family friends में किसी भी तरह का कोई issue है, office में कोई problem है, हर problem के लिए आप बना सकते हैं, इसको बनाने के पीछे एक concept ये होता है, कि आपने अपनी wish लिखकर भवान के पास भेज दी, आपने अ जानता है कि उस wish को कैसे पूरा करना है, क्या क्या करना है, कैसे वो wish पूरी होगी, तो इस प्रकार से new moon के time पर हम ये new moon abundance check बनाते हैं, इसको बनाने का time ये होता है, कि जो new moon है, जिस दिन new moon रहे, within 24 hours आपको ये check बनाना होता है, डे टाइम में ज्यादा तर बनाया जाता है बाकि 24 hours में आप इसको कभी भी बना सकते हैं, तो आएए मैं आपको सिखाती हूँ कि new moon check कैसे बनाते हैं, तीकिए सबसे पहले जिस दिन आपको check बनाना है, आप अपनी थोड़ी से तयारी करने, तयारी किया, एक आप खाली check ले ले, ये तो मैंने check आपके लिए भर के red color, money को attract करता है, तो आप money prosperity के लिए कुछ लिख रहे हैं, तो green ink को use करिए, तो एक green pen आप अपने पास रखिए, अपनी पसंद का essential oil आप अपने पास रखिए, money को attract करने वाले essential oils अपने पास रखिए, मैंने इस समय frankincense यूज किया है, आप चाहें कोई और भी यूज कर सकत हैं, जो आपको पसंद आए, या जिस खुश्बू को आप पसंद करते हैं, आप वो खुश्बू रख लीजिए, ये oil रखिए अपने पास, ये दालचीनी है, ये दालचीनी के कुछ टुकड़े हैं, दालचीनी मनी को attract करती है, साधरन तोर पे भी हम दालचीनी को use करते है हैं, मनी से related कोई rituals होते हैं, तो उसमें, तो इसमें भी आपको use करना है, आप दालचीनी थोड़ा सा अपने पास रखिए, ये देखिए, ये है crystal, ये citrin, citrin मनी को attract करता है, तो आप citrin भी रखिए अपने पास में, citrin भी मनी को खीचेगा अपने तरफ, तो इस तरीके से ये नाम लीजिए, आर्चेंजल को call करिये, आर्चेंजल माइकल को call करिये, मनी वाले आचेंजल को call करिये, तो इस तरीके से अपने एंजल को अपने पास call कर लीजिए, बुलाइए और उनको अपनी wish बताईए, कि आप क्या चाहते हैं, आप क्यों चैक बना रहे हैं, तो इस अब आप इसको लिखना शुरू करिए देखिए इसको लिखते कैसे हैं आप एक बार देख लिए इसके एक चीज में आपको समझाओंगी कि कैसे लिखना है देखिए उपर सबसे उपर जहां पर नेम है वहां पर आपको अपना नाम लिखना है नेम वाले कॉलम में उसके नी आप चाहें तो amount भी भर सकते हैं, लेकिन बहतर होता है कि आप paid in full भरिये, universe पे छोड़िए कि वह आपको क्या और कितना देना चाहते हैं, तो आप यहां पर लिखिए paid in full, उसके अलावा यहां पर भी, जहां पर money भरना है, आप वहां पर भी लिख दीजिए paid in full, ठीक है, इस के बाद आप आप आए नीचे, नीचे लेखिए, जहां पर signature का column होता है, यहां पर यहां पर लिखिए law of abundance, इस तरीके से आप लिखिए law of abundance, साथ में money को अट्रैक्ट करने वाले कुछ numbers मैंने इसे जोड़े हुए हैं, जैसे यहां पर देखिए नीचे लिखा है मैंने 520, उपर लिखा है 808, जो यह numbers money को अट्रैक्ट करते हैं, साथ ही नीचे भी मैंने एक number लिखा हुआ है, यह numbers मैं description box में भी लिख दूँगी, ताकि आपको ठीक से दिख जाए, यह मैं आपको sample दिखा रही हुँ, कि किस तरह आपको तयार करना है, उसके अलावा, अगर माली ज symbols को यहां पर बनाईए, आप वसुदा बनाईए, आप मिदा स्टार बनाईए, आप जीबू symbols इस्तेमाल करिए, अगर आप जानते हैं, तो इस तरहे रेकी वाले students, रेकी वाले जो लोग healers है, वो यह symbols दे सकते हैं, लेकिन घबरानी की जरूरत नहीं है, जो लोग रेकी मे नहीं है, वो भी स्वास्तिक दीजिए आप, आप ओम दीजिए, या फिर आपकी धार्मिक मानेताओं के अनुसार, जिस भी चिन्नी को, जिस भी symbol को, आप जिस भी symbol पर विश्वास करते हैं, उस symbol को आप डाले, खोल की symbol आप यहां पर डाल सकते हैं, अपने भगवान से related, अपने देवी देवताओं से related, आप जो भी लिखना चाहें, उसको आप यहां पर लिख दीजिए, इसके अलावा, यहां पर नीचे लिखिए, यहां पर लिखिए, थैंक यू, यूनिवर्स को आप थैंक यू बोल रहे हैं, दिखिए, इस चेक को बनाए जाने के का एक कार हैं, हलांकि यूनिवर्स सब कुछ जानते हैं, लेकिन फिर भी हम उनसे इस चेक को बनाते वक्त आप अपने मन में अपनी विश को रखिए, यूनिवर्स को मनी मन बताइए कि आपके आप अपने बिजनस को बढ़ाना चाहते हैं, या इतने पैसों की आपको जरूरत है, आ आप अपने बिजनस के लिए क्लाइंट्स को बढ़ाना चाहते हैं, या आप स्टूडेंट हैं, तो आप अपने एक्जाम के लिए बना रहे हैं, तो जो भी आपके डिजायर हो, उसको आप मन में रखिए, और यूनिवर्स को समझने दीचे, उनको समझ में आएगा कि आप आप में क्यों बनाया है, तो ये चेक बना कर आप अपना और अपने भवान का गौड और एंजल के साथ में रिष्टा जोडते हैं, तो ये बहुत ही पवित्र रिच्वल है, जिसको बना कर हम प्रॉस्पेरिटी और अबंडिंस को अपनी लाइफ में ट्रैक्ट करते हैं, तो देखिए, कैसे बनाया है, ये तो इसमें लिखा हुआ है, तो आपको समझ में इस तरह से आ जाएगा, और मैं इसको डालोगी भी ताकि आप फोटो देखकर इसका क्लियर समझ जाया है, और आने वाली न्यू मून पे आप इसको बना सकें, अब आपको करना क्या है, एक तरह से दालचीनी के टुकड़े रग दीजिए, इसके साथ में, ये ओल है, जो भी ओल आप यूज करें, मनी ओल हो, या जिस जो भी ओल आप पसंद करें, थोड़ा सा ओल लेकर में चेक पे लगा दीजिए, खुश्बू में खुश्बू आती रहे आपके चेक से, ये आप आपने न्यू मून अपंडेंस चेक तैयार कर लिया, अब आपने इसको एक जगह रख दिया और आपको भी इसको अगले न्यू मून तक छूना नहीं है, एक जगह रखे रहने दीजिए और भूल जाईए, यूनिबर्स को अपना काम करने दीजिए, आप भूल जाईए, बाकि जो देना है, जो मिलना है, वो अपने आपी आपको मिलेगा, आपने रख दिया, ऐसा होता है कि आप एक बार भी चेक बनाते हैं, तो वो भी काफी होता है, उसमें भी आपको असर दिखेगा, आपको प्रॉस्टारेटी अबंदेंस दिखेगी, लेकिन फिर भी मेरा स दिखेगे, तो इस वाले चेक को पवित्र अग्मी में आपको जला देना है, उसके पीछे की धार्ना यह होती है, कि आपने अपनी विश्भवान को भेज दी, उनके पास चली गए, तो आपने इसको जला दिया, और दूसरा चेक बना कर फिर उसी तरह से सुरक्षित रख जैसे आपने यह चेक रखा था, तो इस तरह से आप करिए, और फिर देखिए कि किस तरह से आपकी लाइफ चेंज होती है, किस तरह से प्रोस्तारिटी की रास्ते आपके लिए खुलते हैं, यह न्यू मून अबंडेस चेक जो है, लोग फट्रिक्शन पर काम करता है, कहा जाता है कि जिस चीज़ को भी आप बिल से चाहो शितत से चाहो तो यूनिवर्स वह आपको देता जरूर है, तो इसलिए अगर आपने बहुत विश्च के साथ बहुत इच्छा के साथ अपनी लाइफ में प्रोस्तारिती चाहिए, मनी चाहा है या कुछ और चाहा है, तो व क्या रिजर्ट्स आपको महसूस हुए, और भी साथियों अगर आप रेकी या कुछ और भी मुझसे जानना चाहें, स्विच्वर्ट से सीखना चाहें, रेकी सीखना चाहें, तो आप कभी भी मुझे कॉल करके बात कर सकते हैं, धन्यवाद्ट